हेलो गाइज इस वीडियो में हम एवरेज लाइफस्पैन कंपेर करने वाले हैं वेरिस एनिमल्स की पहले पे हैं मेफलाई ये 24 आवर तक जीते हैं मेफलाई एक इंसेक्ट होता है इनकी जिन्दगी में 4 स्टेज होती है पहले स्टेज जब कोई मेफलाई अपने एक्ज किसी प्रैस्पोटर में देती है और ये एक्जं डूबते-डूबते नीचे चले जाते हैं चुए शेक्टेज में यह ऐकी से भार आ जाते हैं में यह निम्ब पाणी के अंदर राते हैं 3rd stage इनके wings develop होने लग जाते हैं जिने done stage कहते हैं और ये पानी से भाद निकल जाते हैं और अपने एक्टुस क्रेटर को वही छोड़ जाते हैं 4th stage adult stage कुछ समय पसात ये अपनी skin को फिर से निकालते हैं और पूरी तरह एक adult यानि युवा में fly बन जाते हैं जिने imago कहते हैं और इनकी life ही बहुत कम होती है कुछ गंटों से लेकर 24 hours तक next है male mosquito ये 6 से लेकर 7 days तक जी सकते हैं जो male mosquito होते हैं वे खुनी पीते हैं ये फूलों का रस और प्रांट जूजीज पीते हैं और जो खुन पीते हैं ये है female mosquito जो male mosquito होते हैं वे smaller होते है female mosquito से नेश्ट है house fly ये 28 days तक जी सकते हैं नेश्ट है honey bee ये 30 से लेकर 60 days तक जी सकते हैं मदव मुख्या सेथ को अपने इस honey storm में बनाती है फुलों के रस को लेकर आप ये वीडियो देख सकते हैं कि मदव मुख्या कैसे सेथ बनाती है इसके बाद है house mice ये 2 साल तक जी सकते हैं ये दुनिया की हर continent पे पाए जाते हैं बस एंटार्टिका को छोड़ कर नेश्ट है इन्हे कान बहुत सेंसिटी होते हैं इसलिए घास में बिल्कुल थोड़ी सी आवाज को सुन लेती हैं और बिल्कुल एक्जल लोकिस्तन को जा सकते हैं जिससे शिकार कर पाती हैं ये रात में ज्यादा एक्टिव रहती हैं ताकि और शिकार करने वारे जानवर कम हो और competition भ हर जगह पर पाई जाती हैं एक्सेब अंटार्टिका नेश्ट है पीजन्स पीजन्स तीन से लेकर पाच यहस तक नोर्मली जी सकते हैं इन्हें अपने घर से दूर छोड़ देने पर ये वापी स्वई पर आ जाते हैं इनकी नेविगीशन स्किल बहुत बढ़ी होती है इस इसलियन की स्किल थोड़ी गीली होती है ताकि गैसिज को यह एक्सेंज कर सके इसलिए लेक या पानी के स्तरोत के पास होते हैं नेश्ट है चिकन्स यह 5 पास से लेकर 10 साल तक जी सकते हैं नेश्ट है रैबिट रैबिट आठ से लेकर 12 तक जी सकते हैं नेश्ट है चीता य यह दिन के समय ज्यादा एक्टिव रहते हैं पर यह बहुत कम समय के लिए इतनी तेज़ दोड़ सकते हैं नेक्स्ट है डोमेश्टिक सीप यह 6 से लेकर 14 तक जी सकती हैं सीप सोचल एनिमल हैं यह इकठा रहना पसंद करते हैं जो नहीं सिकार से पचाता है फिमर्शिप को इवीज का जाता है वही मैलसिप को रेम्ज नेक्स्ट है पिक्स यह 10 से लेकर 15 योज तक जी सकती हैं पिक्स आपको देकने में जैदा इंटरिजेंट नहीं लगतेंगें अर यह काफी इंटरिजेंट होते हैं और इनकी intelligence को dog से भी compare किया जाता है male pigs को words का जाता है और female pigs को soj नेश्ट है लाइन्स ये 15 years तक जी सकते हैं किसी भी forest में और पड़जू और wild लाही में ये 20 से लेकर 25 साल तक जी सकते हैं क्या आपको पता है कि जो female lion है मैं ज्यादा जीती है 15 से 16 years तक जबकि male lion 8 से 10 years तक नेश्ट है tiger ये भी 10 से लेकर 15 years तक जी सकते हैं और अच्छी तरह से रखा जाए तो 20 years तक जो female tiger होती है उसे tigers का जाता है और वह 2 से लेकर 4 girls पैदा करती है और जो कब अभी जन में होती है वे अंदे होती है और उसकी mother को उनकी protection और ध्यान दखना पड़ता है नेश्टेक cats नर्मली domestic cats जो घुरों में रहती है वे 12 से लेकर 8 years तक जी सकती है वैसे इनकी age average 13 से लेकर 14 years तक होती है नेश्टेक cow नर्मली cow ज 5 से लेकर 20 years तक जीती है नेश्टेक giraffe ये 20 से लेकर 25 years तक जी सकते है इनकी neck 6 feet तक लंबी होती है adult giraffe के height 14 से लेकर 18 feet तक होती है नेश्टेक horse ये 25 से लेकर 30 years तक जी सकते है ये 30 से लेकर 40 years तक जी सकते है ये सामने अकेले या छोटे से group में रहना पसंद करते है नेश्टेक चिंपैंजी ये भी 30 से लेकर 40 years तक जी सकते है ये जो चिंपैंजी होती है इनमें ओजार को यूज करने की ability होती है इन्हें पत्रों से नर्स को तोड़ते वे बहुत बार observe किया आगा है नेश्टेक ए elephant एलेफेंट 50 से लेकर 37 years तक जी सकते है इन्हें इनकी intelligence और साथी emotions के लिए जाना जाता है क्या elephant पानी को सूंग सकते हैं इस वीडियो को आप देख सकते हैं नेश्टेक टोड़ टोईज ये 100 से लेकर 1500 years तक जी सकते हैं नेश्टेक बोहेड वील ये 200 years से ज्यादा तक जीती है इन्हें इनकी इसी लंबी उमर के लिए जाना जाता है जो इन्हें पीत्वी पे सबसे ज्यादा समय तक जीने वाले जानरों में से एक बनाता है इनकी बिल्कुल accurate age अभी तक पता नहीं है नेश्टेक Greenland shark इनकी lifespan 600 years तक या इससे भी ज्यादा हो सकती है इनके इतनी ज्यादा साल तक जीने का रीजन इनकी slow growth rate बताया जाता है यानि ये बहुत देदेडे grow करते हैं साल के गयल कुछ cm जो adult Greenland shark होती है वे 20 feet तक बढ़ सकती है और ये shark बहुत तंडे environment में रहने के अनुकुल हो चुकी है इन्हें fat की थिक layer होती है जो इन्हें icy water में survive करने में मदद करती है पर ये बहुत slow swim करती है 1.6 km per hour इनकी इतनी slow movement आज़ पास के cold environment और slow metabolism कारण होती है ये बहुत deep way पाई जाती है लगबग 2000 से लेकर 7200 feet तक इसलिए इनके बारे में जाना थोड़ा मुश्किल है नेश्ट है ocean quahog ये कलाम के एक species होती है ये 500 year तक जीवत रह सकते है गिल्लाइट shark की तरह ocean हुआ हो भी बहुत देर देरे grow करते है हर year ये अपनी इस cell में एक layer add करते रहते है और इन rings को count करके scientist इनकी age को जानते है इनकी rings science की study के लिए valuable होती है क्योंकि वे इनकी rings से इस्ट्री में climate और ocean के बारे में जान सकते है When a medical student forgets his headphones home Scientist दुआरा बर्मान का सबसे बड़ा black hole खोज लिया गया है यह बर्मान का सबसे बड़ा black hole है जिसका size हमारे सूरे से 33 million times ज़्यादा है इसे imagine करना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किर है यह black hole हमारी galaxy से 57 million light year सबे है यानि light को वहां से आने में 567 million साल लग जाएंगे और यह इस galaxy के center में है हर एक galaxy center में एक black hole होता है जैसे हमारी galaxy center में है Sagittarius A और इतने बड़े black hole की gravity कितनी होगी black hole पे एक special video चाहिए तो comment section बताए reality of life this video took me five to six days to make please share as much as possible thanks for watching मिलते हैं नच वीडियो में like और subscribe करना ना बोले उन्मेचेंज मुझें आगाँ मुझें है